नमस्कार दोस्तों मैं हूँ एजे चोधरी आज आपके सामने फिर से एक नई वीडियो के साथ और मित्रों आजम बात करने वाले हैं आर्पेसी सेकंड ग्रेड एक्जाम 2018 में जो फर्स्ट पेपर है जिके का उसमें राजस्तान करंट के कुछ मैथपून क्यूसन के बारे में उसको इजाज़त लेने पड़ेगेर गोवर्मेंट उससे लेगेर आर्पेसी देखे बिल्कुल कोई मतलब नहीं है उसका इस तरह की चीजें सिर्फ विद्यार्थी को एक्जाम से भटकाने के लिए हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है एक्जाम की डेट आप किया चुकिए 28 अ लूटू पर ही पेपर ओपन कर दिया जाएगा और आपको अपना इमानदारी से उस पेपर को सोल करना है उस पेपर में नेगटिव मार्किंग भी होगी जैसे एक्जाम में होता है उस तरीके से आपको करना है जिसके 200 नंबर में से 100 नंबर भी आगे नेगटिव का राजस्तान साहित्य अकादमी यानि जो उद्यपूर से दिया जाता है का सर्वोच मीरा पुर्षकार किसे दिया गए है तो ये राजस्तान साहित्य अकादमी जो उद्यपूर है उनके द्वारा दिया जाता है और सर्वोच पुर्षकार है ये साहित्य का इस अकादमी के द इस राजस्तान साहिते अकादमी के दुवारा कुछ और पुर्षकार भी दिये गए हैं, जैसे सुधिंद्र पुर्षकार, ये दिया जाता है कविता में, संबुद्याल सक्सेना पुर्षकार, ये दिया जाता है बाल साहिते में, तो इस परकार से ये कई पुर्षकार हैं, य जो संबुद्याल पुर्षकार है संबुद्याल सक्सेना पुर्षकार ये गोविंद भार्दवाज को दिया गया है इनका कौन सा है बाल साइते ये बिल्ली मोसी बड़ी श्यानि इसके लिए दिया गया है और जो सुदिंद्र पुर्षकार है ये कविता में दिया गया है और कहां डुंडे रहे इसके लिए दिया गया है कनयालाल सहल पुर्सकार ये हरदर्षन सहेगल को दिया गया है डगर डगर पर मगर इसके लिए और पंडी जनारदन राए नागर समान जो है ये डॉक्टर मतुरेश नंदन कुल्सरेश्ट को दिया गए हैं तो थोड़ सी द्यान में रखेगा मैंने मैं सीज़ें ये सभी जो पुर्षकार हैं ये रास्तान साहिते अकादमी उद्यपूर के द्वारे दिया गए हैं सर्वस पुर्षकार है मेरा पुर्षकार जो की दिप्ति कुर्सरेट्स जोथपूर की हैं इनका उपन रमेश खत्री जी को मो को कहां ढूंडे रहे इसके लिए कनिया लाल सहल पुर्सकार ये दिया गया हर दर्सन सहेगल को डगर डगर पर मगर उसके बाद में हम बात करते हैं अंतराश्ट ये करनल जैम स्टोड सम्मान ये किसे दिया गया है ये 36 वार्षिक समान है 36 ये उध्यपूर के द्वारा दिया जाता है महराना मेवाड चेरी टेबल फांडेशन के द्वारा किसे दिया गया है करनल जैम स्टोड समान ये है प्रोफेसर जोन इस्टेनन हावले ये कोलंबिया युणिवरसिटी के प्रोफेसर है कोलंबिया का है USA में है यूनिवर्सिटी में तो जो विदेशी वेक्ति है कर्नल जेम्स टोड कहां के थे राजस्तान के जो इतियास का पिता किसको का जाता है कर्नल जेम्स टोड कोई कहते हैं लेगिन चुंकि ये विदेशी थे तो ये पुर्सकार भी भार के वेक्ति को दिय जाता है प्रोफेसर जोन इस्टेगन हावले इसी साल दिया गया है तो काफी मैत्पून क्यूशन है उसके बाद में है नई दिल्ली में आयो जीते बी डवल्यू बिजनेस वर्ड शिक्स डिजिटल इंडिया समिट एंड आवार्ड्स इसमें परसन ओफ दा इयर यह को तो यह सिरिमती वसंद्र राजी सिंदिया जो कि राजस्तान की अभी सीम है मुख्यमंत्री नेक्स्ट है राजस्तान की मांड गाईका जिनका 23 नौमबर 2017 को निधन हो गया कौन है वो मांगी वाई जो एक गी था केसरिया बालम आउने पधरो मारे देश तो उनसे लोग पिरियता ही थी इनको और यह क्युशन अभी जो आरिस्परी का एक्जाम हुआ था 2018 में आगस्त में उस परी के एक्जाम में भी इनका क्युशन आये था तो थोड़ा ध्यान में रखेगा और अब यह कहां की रहने वाली थी उध्यपूर की यह भी ध्यान रखना जरूर यह वैसे मोल रूप से तो यह है परताफगड यह ध्यान में रखेगा मोल रूप से यह आप देख सकते हैं इनको और थोड़ा सा मांड गाई के एक बारे में देख लेते हैं देखे दसमी ग्यार में स्ताबदी में जैसलमेर शेतर जो है यह मांड शेतर कहला था और यहां जो विक्सित गायन शेली है वो क्या कहला ही मांड गायन शेली है यह एक सरंगार मर्तिव ही थी नॉवंबर 2017 में अला जिला भाई जो विकानेर की हैं ये केसरिया बाला माउनी पधारों महारदेश इनके लिए फेमस ये भी मांडगाईका हैं गवरी देवी है पाली की ये भी मांडगाईका लिए मांडगाईका के भी अलग लग हैं जैसे बहरवीर ये साध लिएपूर है जिनकी मर्तिव हुए ये राजस्तान का राजेगीत जो है ये परतंबार गया गया यह भी मांडगाईन शैली के लिए परसिद हैं और इसके लावए एक जमीला बानो नाम ओर है ये भी मांडगाईन शैली के लिए परसिद है तो चैरपांस नाम ध्यान में रखेगा मांगी बाई है, अलाजिला बाई है, जमीला बानो है, और इसके अत्रिक्त गवरी देवी है, नेश्ट कुछन है, परधान मंतरी नरेंदर मोधी के द्वारा पंच पद्राबाड मेर में तेल रिफाइनरी का सिलानियास किया गया, 16 जनवरी 2018, देखे डेट भी मैत् तो 43,139 करके कुछ है इसका जो है, लेकिन जो अगर ऐसे देखें तो 43,000 करोड के आसपास आप इसको याद रख सकते हैं, ये देश की पहली ऐसी रिफाइनरी है, जो बिलकुल मोडन है, बिलकुल आधनिक तरीके से है, अधनिक तरीके से, एको फेंडली रिफाइनरी है, और इसका जो मानक है, वो है BS6, हर चीज़ का एक मानकते होता है, तो इसका BS6 है, जो कि सबसे बेश्ट मना जाता है, तो थोड़ा ध्यान में रखेगा इसको, उसके बाद में है भारतमाला परियोजना, ये क्या है, ये केंदर सरकार के एक महतवा कांक्सी परियोजना है, औ तो उनका पूरा करने का काम किया जाएगा, तो भारतमाला परियोजना है, किसकी योजना केंदर सरकार की, राजस्तान में किसको जोड़ा गया है, कोट पुतली वाईपास को, उसके बाद में देखे, सिरिलाल जोसी, इनका 3 फरवरी 2018 को नेदन हुआ है, ये कौन है, ये फ पाबुजी की फड़ है, देव नारेन जी की फड़ है, तो इस परकार से इनकी फड़ बनाई जाती है, इनका जो जीवन का, पुरा जीवन का चितरांकन है, वो उस मोटे कपड़े पर किया जाता है, और फिर उसे, उन चितरों को देखे गाय जाता है, तो उसे कहते हैं यह शाही ट्रेन है और एक बर्लीन में समारो हुआ था मर्स 2018 में इसे ट्यूरिष्ट ट्रेन ओव दा इयर का खिताब दिया गया खिताब से नवाजा गया ट्यूरिष्ट ट्रेन ओव दा इयर पेले सोन विहल स्कूम उसके बाद में हम सफर एक्सप्रेस तो परदान मंतरी नरेंदर मोदी के द्वारा इसका उद्गाटन किया गया ये कहां से कहां चलेगी मैसूर से उद्यपूर के मत दे ये ध्यान में रखेगा हम सफर एक्सप्रेस जो है ये मैसूर से उद्यपूर के मत दे उसके बाद है ज तो देखे, आठ वर्ष जो है, सरकार अपने मर्जी से ऐसे बोल के नहीं कर सकती है, जो भी काम होता है, ओफिशली होता है, तो इसके साथ एक मैत्पुन बात द्याने में रखेगा, सरकार ने जो लोकायुक्त एक्ट है, उसके अनुसुची पांच में संसोधन कर गें, और इ व्यापारी कल्यान बोर्ड का गठन किया गया है, कितनी लागत है, दस करोड, हैड ओफिस का होगा, जैपूर्ण, कारेकाल तीन वर्ष, और इसके कौन-कौन होंगे, इसमें एक तो अधेक्स होता है, जो की मुख्यमंतरी महोदे होंगे, और दूसरे इसके सदशे होंगे, जो इनका कारेकाल तीन वर्ष के लिए जो है, हर तीन माय में कम से कम एक बैठी होनी आउशक है, उद्देशे क्या है इस व्यापारी कल्यान बोर्ड का, व्यापारी उद्द्यमियों के कल्यान के लिए सामजिक सुरक्षा, बीमा योजना लागू करना, व्यापारीों की सम पूर रहेगा कारेकाल तीन वर्ष हर तीन माहें में कम से कम एक बैठक उसके बाद में है देवेंदर जांजडिया जो है इनको राजस्तान निरवाचन विभाग की और से ब्राण्ड एमेसेटर बनाये गया हैं अब ये कौन है देवेंदर जांजडिया ये दो बार के पेरा ओलम्पिक विजेता हैं नेक्ट कुशन है कोटा जो है वो राजस्तान का पहला जिला है जहां पाइप लाइन द्वारा गेस का वित्रण किया जाएगा ये कुछ छोड़-छोड़ एफेक्ट भी है केंदर सरकार के द्वारा जो लिवेबल सिटी है यानि रहनेयों के सिटी जो है उसमें जैपूर, अजमेर, कोटा, उद्यपूर और जोड़पूर इन पांच जिलों को जो है इसमें शामिल किया गया है आधार क्या था इनका नागरिंगों का जीवनस्तर, शिक्षा, स्वास्तिय, इत्यादी के आधार पर एक चीज़ का ध्यान रखेगा अब इसक बरतपूर संबाग का नाम नहीं, तो बिकानिर बरतपूर को छोड़के बाकी जो भी पांस संबाग है उनके नाम है, तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं इसको, उसके बाद है, इलेक्ट्रो पेती, चिकिसा पत्ती विदेग, 2018, लाने वाला देश का पहला राज्य कोन स राष्ट पती जो है रामनात कोविन, इन्होंने पहली बार पर्थम उलेखनीय योगदान करने वाली महिलाओं में, राजस्तान की दो महिलाओं भी शामिल है, देखे रामनात कोविन नहोंने समानित किया, और पर्थम बार से मतलब क्या है, मतलब हर काम में जो पहली बार परदान मतरी कौन थी, पहली बार महिला विदान सबा अदेक्स कौन है, तो इस तरह से जो पहली बार की जो महिलाएं हैं, उनका चुनाव किया गया, और उनने समानित किया गया, डेश की कुल महिलाएं 112 है, उसमें राजस्तान की दो महिलाएं भी थी, ये बहुत मौश्ट किया था, MBA, MBA जो है, और छवी राजावत, सोडा गाउं की सरपन्स, और दूसरी है, मंजू, तो ये मंजू कोन है, ये पहली कुली है, देखे एक I.S. और फेमस है, रास्तान में मंजू राजपाल, आदिवाश्यों के बाईजीर, इस तरह से कई वे उनको कई बार समानि किया गया है, तो ये नाम से आप कन्फ्यूज मत होएगा, ये जो मंजू है, ये मंजू राजपाल नहीं है, ये मंजू है, जो पहली कुली है, चवी राजावत और मंजू, नेक्स्ट है, और नेतर में गणतंतर दीवस, यानि 26 जनवरी 2018 जो दिल्ली में राजपत्पे, प किसके द्वारा दिया जाता है, ललितकला अकादमी के द्वारा, 2017-18 का किसे दिया गया है, पंकज गहलोत को, राजस्तान के ये, सेवर्थ बाइनेचर, इनकी जो ये, इनकी कृति है, इसके लिए दिया गया है, बुक के लिए, सेवर्थ बाइनेचर, किसे, पंकज गहलोत क को दिया गया है राष्टि अकादमी पूर्शकार ललितकला अकादमी की दुवरन उसके बाद है राजस्तान में पहला फूड पारक है यह कहां देने मित किया जाएगा रूपनगड किसंगड में है किसंगड का है अजमेर में यानि अजमेर के रूपनगड में सोर उर्जा उ तो मित्रो एक बार शोट में फिर से देख लेते हैं 2017-18 का राजसान साहितियाकादमी पुर्षकार जो है ये जो रास्तान साहितियाकादमी उद्यपूर के द्वारा दिया जाता है सर्वोच मीरा पुर्षकार साहिति में दिप्ति कुल्सरेश्ट को दिया गए है अंदे मोड से आगे तो इनका नाम सबसे महत्पून है ये द्यान में रखेगा अने पुर्षकारों में सुधिंदर पुर्षकार है संभुद्याल सक्सेना पुर्षकार है देविलाल समर पुर्षकार है कनेयालाल सहरपूर्सकार है, पंडी जनारदन राइनागर समान उसके बाद में हैं अंतराश्टिय करनल जैम्शोट समान किसे दिया गया है तो ये है कोलंबिया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं प्रोफेसर जोन इस्टेनन हावलें उसके बाद है नई दिली में आयोजीतन जो B.W. Business World Six Digital India Summit and Awards जो है इसमें परसन ओफे येर का खिताब किसे दिया गया बीस में दोजार अठार को तो राजस्तान की सियम है सिर्मती वसंदर राजीन मांडगाई का कौन है राजस्तान की जिनका नॉवंबर 2017 में तेईस नॉवंबर 2017 को निदिनवा मांगी भई इनके साथ जो मैंने और भी मैलाओं के नाम बता हैं जो कि मांडगाई का है उन सब का भी याद रखना जुरूरी है परदान मंत्री नरेंदर मोदी ने पंच पद्रा में तेल रिफाइनरी का सिलानाश किया कितने का कर्चा है 43,000 करोड और देखे ये तो राजस्तान को बहुत आए होगी इसे मानक कौन सा है BS6 इको फ्रेंडली रिफाइनरी है भारत की पहली इको फ्रेंडली रिफाइनरी जो है वो यही है भारत माला परियोजना है केंदर सरकार की मैतवा कांग सी परियोजना है जिसमें कोट पुतले बाइपास को विशामिल किया गया है सिरलाल जोसी कौन है फड़ चितरकार है सबसे फेमज बेलवाडा शाहपुरा का जोसी परिवार है वो पुरा ही फड़ चितरन के लिए परसिद है इनका तीन फरवरित दोहजार अठार को निदन हो गया है अच्छा इनके बारे में एक चीज और बतातूं जो मेगराज मुकुल की कविता थी सेनानी मेगराज मुकुल जो है कवी है उनकी कविता थी सेनानी तो उस सेनानी पड़ भी फड़ चितरन बनाई है सिरिलाल जोसी ने बनाई थी अब तो इनके मर्ति होगी सिरिलाल जोसी जी की ये सेनानी कोन सी है देखे जो हाडी रानी है सहल कमर उन पर लिखी गई है उन्होंने अपना शीष काड़ दिया था उनके पती ने यूद में जाने से पहले कोई निसानी मांगी तो चुण्डावत मांगी निसानी सरकाड़ दियो शत्रानी हम सफरे एक्सफ्रेस जो है कहां से कहां मैसुर से उद्यपूर लोका युग जस्टिस SS कोठारी का कारेकाल कितने वर्ष बढ़ाया गया है तीन वर्ष अब ये देखे इसमें भी आपको कन्फ्यूज करके वो बेवकू बनाने के कोशिश कर सकता है कारेकाल होता है कारेकाल बढ़ाया गया है कितने वर्ष बढ़ाया गया अब कुल कितना कारेकाल हो गया तो हर चीज में डिफरेंस है क्यूस्टन को पढ़के इसको कीजिएगा मुखे मंत्री की अधेकस्ता में व्यापारी कल्यान बोर्ड का गठन किया गया है उसमें भरतपूर और बिकानेर को छोड़ के बाकी 500 संभागों के नाम है। इलेक्ट्रोपेती चिकिसापती विदेग लाने वाला कौन है राजस्तान जो है पुरे बारत का पहला जिलान। रामनात कोविन ने जो पर्थम महिलाएं है अपने शेतर की उनको समानित किया उसमें दो महिलाएं राजस्तान की भी है एक तो है सरपंस है छवी राजावत सोड़ा गाउं की और दूसरी है मंजू ये पहली कुली है दिपी का चोदरी जो बाड मेर की है इन्होंने दिली रा पत्पे प्रेड का नेतरतु किया था गंद तंतर दीवस पे राष्टी अकादमी पुर्षकार जो है ये पंकज गहलोत को दिया गया उनकी करती सेवर्थ बाई नेचर की लिए राजस्तान में पहला फूड पारक रूपनगड किसंगड और सोर उर्जा उत्पादन में दे जय हम जय भारत